नमस्कार दोस्तों, कैसे हैं आप लोग? रिसेंटली Supreme Court ने एक POLICE ऑफिसर को डांटा फटकारा। क्यों डांटा फटकारा? क्योंकि उस POLICE ऑफिसर ने अरेस्ट करने से पहले section 41 A of the criminal procedure code को सही तरीके से फॉलो नहीं किया था। देखिए, बात यह है कि POLICE ऑफिसर को सिर्फ डांटा है Supreme Court ने, सस्पेंड नहीं किया। तो हो सकता है कि POLICE ऑफिसर की उतनी गलती यहाँ पे ना हो। आज की डेट में पब्लिक सर्विसेज में अकाउंटेबिलिटी इतनी ज्यादा हो गई है कि कहते हैं ना कि गलती करने का स्कोप बहुत कम है। अगर आप एक सिविल सर्वेंट हो, मान लीजिए एक आईपीएस ऑफिसर हो, आईएएस ऑफिसर हो, गलती करने का स्कोप आपके पास बहुत ज्यादा कम है। आप समझने की कोशिश करते हैं यहाँ पे हुआ क्या। एक चीज आपने सुनी होगी एंटिसिपेटरी बेल नाम की। एंटिसिपेटरी बेल क्या होता है कि मान लीजिए आपको लगता है कि आप अरेस्ट होने वाले हो, मान लीजिए कि आपके अगेंस्ट चार्जेस फ्रेम किए जा रहे हो, आपको डाउट है कि आप अरेस्ट होने वाले हो, तो अपने अरेस्ट के होने से पहले ही आप कोर्ट में जाके एंटिसिपेटरी बेल के लिए अप्लाई कर सकते हैं और उस एंटिसिपेटरी बेल में लिख सकते हैं कि माई बाप देखिए, मेरे ऊपर ये ये इल्जाम लगा के मुझे ऐसे ऐसे अरेस्ट किया जा सकता है, तो मुझे पहले ही बेल कर दे दीजिए, मैंने कोई गलती यहाँ पे नहीं की। इसको आप बोलते हो एंटिसिपेटरी बेल। तो एक ऐसे ही इंडिविजुअल ने एंटिसिपेटरी बेल के लिए अप्लाई किया बॉम्बे हाई कोर्ट में। मैं यहाँ पे इस चीज में नहीं जा रहा हूँ उसने क्या क्राइम किया क्या क्राइम नहीं किया। मैं आपको यहाँ पे सेक्शन 41 ए ऑफ द CrPC और Supreme Court यहाँ पे POLICE ऑफिसर को क्यों फटकार लगा रहा है और एक्चुअली में जो पब्लिक सर्वेंट्स होते हैं, खासकर POLICE की नौकरी करने वाले लोग हैं, इनके ऊपर कितना प्रेशर और कितनी अकाउंटेबिलिटी होती है, ये आपको इस पर्टिकुलर न्यूज से पता चलेगा। तो एक इंडिविजुअल ने ऑब्वियसली बात उसने कुछ ना कुछ गलत किया होगा, तभी उसने एंटिसिपेटरी बेल के लिए अप्लाई किया। उसकी anticipatory bail Bombay high court में रिजेक्ट हो गई। वो Supreme Court में पहुँच गया अपनी एंटिसिपेटरी बेल को लेके। लेकिन जब Supreme Court में उसकी एंटिसिपेटरी बेल पेंडिंग थी, Supreme Court के सामने डिसीजन लेने के लिए केस नहीं पहुँचा था, तब तक इन्वेस्टिगेटिंग ऑफिसर ने, जो कि POLICE ऑफिसर था, उसने उस इंडिविजुअल को पकड़ के जेल में डाल दिया। अब एंटिसिपेटरी बेल क्यों ली जाती है कि भाई आपको लग रहा है कि आपको पकड़ के जेल में डाल दिया जाएगा और आपको लगता है कि आप निर्दोष हो, तो आपने एंटिसिपेटरी बेल के लिए अप्लाई कर दिया। कितना भी बड़ा मुजरिम हो वो एंटिसिपेटरी बेल के लिए अप्लाई कर सकता है। लेकिन एंटिसिपेटरी बेल को फाइनली डिस्पोज नहीं किया गया था Supreme Court में, उससे पहले ही इन्वेस्टिगेशन ऑफिसर जो कि POLICE ऑफिसर था उसने पकड़ के उठा के इंडिविजुअल को अरेस्ट कर दिया। अब जो इंडिविजुअल यहाँ पे अरेस्ट हुआ उसके बिहाफ पे पेटिशनर पहुँच गया Supreme Court में और Supreme Court में जाके उसने बोला कि POLICE ऑफिसर ने अरेस्ट करने से पहले सेक्शन 41 ए CrPC को फॉलो नहीं किया। आप समझने की कोशिश करते हैं सेक्शन 41 CrPC है क्या। यह है notice of appearance before POLICE officer. देखिए, अगर किसी एक पर्टिकुलर केस में, यहाँ पे लिख रखा है, मैं आपको पढ़ के सुनाता हूँ, the POLICE officer shall in all cases where the arrest of a person is not required under provisions of subsection 1 of 41 issue a notice directing the person against whom a reasonable complaint has been made or credible information has been received or a reasonable suspicion exists that he has committed a cognizable offense. तो मान लीजिए आपके खिलाफ शक है, प्रूफ नहीं है, आपके खिलाफ शक है कि आपने कोई कॉग्निजेबल ऑफेंस यहाँ पे किया है, प्रॉपर तरीके से शक है आपके ऊपर, कोई इंफॉर्मेशन मिली है लेकिन अभी चीज प्रूव नहीं हो पाई है, अभी इसकी इंक्वायरी पूरी तरीके से नहीं हुई है, तो ऐसे केस में पुलिस वाला आपको सीधे उठा के जेल में नहीं जा सकता। पुलिस वाला पहले आपको नोटिस देगा कि आइए पुलिस से आके मीट करिए, और उस केस में अगर आपको कोई एक ऐसा नोटिस सर्व किया जाता है under section 41 A of the CrPC, तो भैया आपके पास आपको पुलिस वालों के सामने जाना पड़ेगा। समझ गए ना? तो ऐसे केसेस में जहाँ आपके ऊपर इल्जाम लगा है, कोई सीरियस इल्जाम लगा है कॉग्निजेबल ऑफेंस का, लेकिन एग्जाम प्रूव नहीं हुआ है, तो सीधे अरेस्ट नहीं होगा। पहले CrPC के सेक्शन 41 ए के अंदर आपके पास पुलिस ऑफिसर की तरफ से नोटिस जाएगा और उस नोटिस पे आपको पुलिस ऑफिसर के सामने प्रेजेंट होना है। अब ये बहुत नॉर्मल बात है कि पुलिस ऑफिसर आपसे आपके केस से रिलेटेड सवाल पूछेगा। तो अगर आपके पास नोटिस आता है under section 41 A of the CrPC, तो ये आपकी ड्यूटी रहती है कि आप नोटिस के टर्म्स के हिसाब से पुलिस वाले के सामने जाके सबमिट हो जाइए, तो उसके सामने जाके, क्योंकि आपको अरेस्ट नहीं किया जा रहा है, आपको बुलाया जा रहा है आपका स्टेटमेंट लेने के लिए। और अगर पुलिस ने आपको बुलाया, आप प्रॉपर तरीके से पुलिस थाने में गए, पुलिस ऑफिसर के सामने जाके अपना स्टेटमेंट किया, जब तक सेक्शन 41 ए के अंदर नोटिस आ रहे हैं, आप नोटिस के साथ कंप्लाई कर रहे हो और आपके खिलाफ क्राइम प्रूव नहीं हुआ है, तब तक उठा के आपको जेल में बंद नहीं किया जाएगा। नॉर्मल कर आपको अरेस्ट नहीं किया जाएगा अनटिल अनलेस कोई बहुत बड़ा केस आपके खिलाफ नहीं बन जाता है या कोई बहुत कॉन्क्रीट एविडेंस नहीं मिल जाते हैं। क्योंकि देखिए, जब कॉन्क्रीट एविडेंस मिल जाते हैं तो वो एविडेंस जुडिशियल मजिस्ट्रेट के सामने पेश कर दिए जाते हैं और मजिस्ट्रेट अरेस्ट की परमिशन दे देता है। लेकिन अगर कॉन्क्रीट एविडेंस आपके खिलाफ नहीं मिले तो जुडिशियल मजिस्ट्रेट आपको अरेस्ट की परमिशन देगा नहीं, और जब तक अरेस्ट की परमिशन मजिस्ट्रेट की तरफ से नहीं मिली है तब तक सेक्शन 41 ए के अंदर आपके पास नोटिस जा सकते हैं। नोटिस में आप जाके पुलिस थाने में अपनी हाजिरी लगाते रहो और आपको कोई अरेस्ट करेगा नहीं। ठीक है, अगर मान लीजिए आप नोटिस से कंप्लाई नहीं कर रहे हो, जो कि सेक्शन 41 ए CrPC के अंदर आपको मिला है, उस केस में वो पुलिस वाला कोर्ट की परमिशन लेके, जुडिशियल मजिस्ट्रेट की परमिशन लेके आपको अरेस्ट कर सकता है। अब इस पर्टिकुलर केस में क्या हुआ कि हाई कोर्ट ने एंटीसिपेटरी बेल रिजेक्ट की, सुप्रीम कोर्ट में वो पर्टिकुलर इंडिविजुअल पहुँचा, उसके एंटीसिपेटरी बेल की सुनवाई नहीं हुई थी, लेकिन इन्वेस्टिगेशन ऑफिसर ने बिना section 41 A of the CrPC act के नोटिस को इश्यू किए हुए इंडिविजुअल को अरेस्ट कर लिया। तो वो जो पिटिशनर का लॉयर है वो ये बोल रहा है कि भाई सेक्शन 41 ए आपने फॉलो नहीं किया। हालाँकि मैं आपको एक बात बता दूँ, कुछ ना कुछ उस इंडिविजुअल का भी क्राइम रहा होगा जिसने जिसको अरेस्ट किया गया है, क्योंकि उसको सीधे सीधे बेल नहीं दी सुप्रीम कोर्ट ने। सुप्रीम कोर्ट ने उसको बोला कि चूँकि अब तुम अरेस्ट हो चुके हो, अब तुम लीगल पुलिस कस्टडी के अंदर आ चुके हो, तो तुम रेगुलर बेल पिटीशन के लिए अप्लाई कर दो। और रेगुलर बेल एप्लीकेशन के समय पे ट्रायल कोर्ट इस बात को कंसीडरेशन देगा कि तुम्हें अरेस्ट करने से पहले सेक्शन 41 ए को फॉलो नहीं किया गया है, मतलब मोस्ट प्रॉब्ली ट्रायल कोर्ट उसको बेल दे देगा। मतलब सुप्रीम कोर्ट ने यह बोला है कि इंडिविजुअल चलो अरेस्ट हो गया है, तो अरेस्ट करने के बाद अब तुम एंटीसिपेटरी बोल के अब तुम रेगुलर बेल पिटीशन फाइल करो, और बेल पिटीशन ऑब्वियसली बात है ट्रायल कोर्ट में जाएगी, क्योंकि सबसे पहले बेल पिटीशन ट्रायल कोर्ट में जाती है। तो ट्रायल कोर्ट बेल पिटीशन पे डिसीजन लेने से पहले इस बात को कंसीडर करेगा कि उस पर्टिकुलर आदमी का अरेस्ट गलत तरीके से हुआ है, सेक्शन 41 ए CrPC को फॉलो नहीं किया गया। और चूँकि यहाँ पे सेक्शन 41 ए CrPC को फॉलो नहीं किया गया है, इसलिए सुप्रीम कोर्ट ने यहाँ पे POLICE ऑफिसर को डांट लगाई है। अब आप में से कुछ लोग पूछोगे कि सर सुप्रीम कोर्ट ने उस POLICE ऑफिसर को सीधे सीधे सस्पेंड क्यों नहीं किया, वो यहाँ पे गलत कर रहा है, वो किसी के लॉ को वायलेट कर रहा है। तो देखिए यहाँ केस टू केस चीजें वेरी करती हैं। हो सकता है उस POLICE ऑफिसर को कोई कंक्रीट एविडेंस मिल गया हो इस पर्टिकुलर इंडिविजुअल के अगेंस्ट, कोई कॉग्निजेबल ऑफेंस लगा हो इस इंडिविजुअल के अगेंस्ट, कोई कंक्रीट एविडेंस मिल गया हो और उस एविडेंस के आधार पर POLICE ऑफिसर ने धर लिया हो, तो उस POLICE ऑफिसर को लग रहा हो कि चूँकि केस की सुनवाई अभी नहीं हुई है तो एंटीसिपेटरी बेल लेके बच सकता है, कहीं भाग सकता है, इसलिए POLICE ऑफिसर ने उसको पहले अरेस्ट कर लिया। Section 41 A of the CrPC को फॉलो नहीं किया, इसके लिए POLICE ऑफिसर को डांट पड़ी है, सुप्रीम कोर्ट ने झाड़ा है उसको और ओवरऑल रेगुलर पिटीशन लेने के लिए, रेगुलर बेल पिटीशन लेने के लिए बोला है, जिस पर्टिकुलर पर्सन को यहाँ पे अरेस्ट किया गया है। तो सेक्शन 41 ए ऑफ द CrPC समझाना मेरा ऑब्जेक्टिव था आपको। क्या है कि जब तक कॉग्निजेबल ऑफेंस के रिस्पेक्ट में बहुत प्रॉपर एविडेंस नहीं आ जाता कि आपने क्राइम किया है, तब तक जुडिशियल मजिस्ट्रेट आपकी अरेस्ट की परमिशन नहीं देगा और तब तक आपको सिर्फ नोटिस सर्व किया जा सकता है सेक्शन 41 ए के अंदर, आपको प्रॉपर तरीके से अरेस्ट नहीं किया जा सकता। अरेस्ट से पहले आता है सेक्शन 41 ए वाला काम और यहाँ पे सेक्शन 41 ए स्किप हुआ था, इसलिए सुप्रीम कोर्ट ने POLICE ऑफिसर को डांट लगाई है। I hope यहाँ पे कुछ ना कुछ मीनिंगफुल आपको जानने को मिला। इस पर्टिकुलर वीडियो में ना मैंने आपको प्रैक्टिकल चीजें बताई है, ग्राउंड लेवल पे POLICE किस प्रकार से काम करती है, जुडिशरी किस प्रकार से काम करती है, POLICE ऑफिसर्स का काम कैसे होता है, इसके बारे में बेसिक आइडिया दिया है और आप समझ सकते हो कि ये POLICE ऑफिसर्स कितने प्रेशर में काम करते हैं। क्योंकि सोचिए, एक POLICE इंस्पेक्टर को सुप्रीम कोर्ट से डांट मिलना यह अपने आप में एक बहुत बड़ी बात है। जब आप POLICE की वर्दी पहन के काम कर रहे होगे ना, आपके ऊपर कब सुप्रीम कोर्ट का डंडा आ जाए, हाई कोर्ट का डंडा आ जाए, आपको पता नहीं रहता। इसीलिए इन पोस्टों को बहुत सेंसिटिव और इंपॉर्टेंट पोस्ट बोला जाता है। I hope आपको वीडियो पसंद आई होगा। वीडियो को लाइक और शेयर कर दीजिएगा, इंस्टाग्राम पे फॉलो कर लीजिए, Telegram Group ज्वाइन कर लीजिए, दोनों ही चीजों का नीचे दिया हुआ है। Have a great difference, good bye, ध्यान रखिए अपना।